एक बार की बात है, एक गाँव में एक अत्यंत डरावना हवेली थी। लोग कहते थे कि उस हवेली में एक भूत रहता है जो रात को आत्माओं को बुलाता था। गाँव के लोग डर के मारे उस हवेली से दूर ही रहते थे। एक दिन एक नौजवान लड़का ने उस हवेली में जाने का निर्णय किया। वह उस भूत की सच्चाई को जानने के लिए हवेली के अंदर धावन लगा। उसने अपने साथ एक दीपक लिया और हवेली की तरफ बढ़ते हुए देखा कि हवेली की दीवारों पर अजीब सी छायाएँ पड़ रही हैं, लेकिन वह अपने हौसले को हार नहीं माना और आगे बढ़ता गया। हवेली के अंदर उसने एक अत्यंत भयंकर भूत का सामना किया, लेकिन वह ना डरा ना थमा। उसने भूत से कहा, मुझे यहाँ से कोई भी डर नहीं लगता। आप मुझे क्या कर सकते हैं? भूत ने हँसते हुए कहा, तुम मुझे नहीं देख सकते, तुम्हें क्या चाहिए? युवक ने कहा, मुझे आपसे बात करनी है। इस पर भूत ने अपनी कहानी सुनाई कि वह पूरे समुदाय की मदद करने के लिए यहाँ आया है और उसका असली स्वरूप अच्छा है। युवक ने उससे धन्यवाद कहा और हवेली से निकल गया। उसने यह देखा कि हवेली के भूत ने लोगों की मदद की और उन्हें सहारा दिया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि दिखावे से नहीं, असलीता से किसी की पहचान करनी चाहिए। जब हम अपने पूरे ध्यान से और समझ से देखते हैं, तो हमें अनजाने में अच्छाई का पता चलता है।